जैन दोस्तों रेल्वे की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए रेल्वे साइन्स प्रेक्टिस इट से बने का आए हम आपके सामने आशा है कि आप एक से लेके छे तक का वीडियो आप देख चुके होंगे अगर आप रेल्वे गुरूब डी का तैयारी कर रहे हैं तो आप टेक मैं देखता हूं कि यह जो रेल्वे का पैटरन पीछे पिछला साल जो कुछा गया था टीसी पैटरन पर अधारित ले उसी पैटरन को मान कर इस साल भी मैं उसी लेबल का कुश्चन डाल रहा हूं ताकि आपको आप अच्छा से आप बेहतर कुछ कर सके इस बार आपका सब्सक्राइब कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और देखिए सबसे काम अप सबसे अच्छा आपको अगर मेरे लिए कुछ करना चाहते हैं मैं आपके लिए इतना कुछ कर रहा हूं मैं आपके लिए टाइपिंग कर रहा हूं उसके बाद मैं वीडियो बना रहा हूं आप मेरे लिए इसा नहीं कर रहा हूं ताकि कुछ लोग को भाइद लिए लेकिन वो पेड़ करने के लिए पेड़ नहीं करना का सीखें तो उन लोग को बहुत प्रसानी होता है पेड़ गरूप में तो उसके लिए सबसे बेटर तरीका है कि आप मेरा एंथ्रियो साइट लिम्फोसाइट थ्रम्बोसाइट और इन से सबढ़ सीनने इस सबी सब jus सब्सक्राइब में कॉछ स्थानिग नहीं होते हैं चेए प्रोटियम डियू ट्रियम हो हीडोजन का समस्थानिक में कई नहीं होता है होलियम अदिनों है है है थीक तो उसका नाम प्रोट्ययम का एक त्रूट्रियम को दो यह तिरी टिरियम कति अब लोग जनरे प्रोटियम करते तरुमान एक लेते हैं कही भी इसलेंगा मतलब प्रोटियम हम लोग लेते हैं ने चलते हैं जिलिएमिस घेलियों से आपका हो जाएगा लाइसो सों ठीक है अब आसा है कि आपको यह आप सही बना रहे होंगे क्योंकि आप इस पर पढ़े होंगे कहीं ने कहीं कोई कोचिंग संस्थान यह बगएर यह तो अपने से ने टेंट का बुक पढ़े होंगे आप यह सब क्वचन वहां देखने को मिलता होगा ठीक है चलते हैं यह निकोशिका सब्द कुद्पति ने किस बैगानी का नाम कोशिका सब्द किस ने दिया कहने का मतलब यह सलाडेन ने वं स्वान बार्सन ने वं कि नीले वं पर उसका र इन में से जाइलम का कोशिका नहीं है जाइलम कोशिका फलोयम कोशिका अगर आपको यह पादापुत्तक का समझ में नहीं आता है तो आप प्लेलिस्ट में जाए नसीयाटी प्लेलिस्ट में हमें प्लांट टीसू यानि पादापुत्तक पढ़ाया हूं उसमें में किलियर क इंसर हो जागा साथि कोशिको ये दुन हो किसका छारपा कयों से न Всем आग होता है घुलाम भाणिनि 103 कोशिका ट्राशीड और यह यृफ जो है तो वह हो जाएगा आपका साथी को शी का चलनिको सी का अज्डिक परेंगेंघ का 있나 ख़ल्वोय निट्ष चलते हैं जीवासमिंधन को धारन है जीवासमिंधन वढ़ारन को वह इन साल का रहए इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा जीवासमिंधन मतलब जे कहीने कहीं जंतू सही बना है डखले भी और बहुंट सांग बहुत जाता है जिव को एक है तरण विर्थit सो हटर तो अब रखाल कमान क्या होगा 120 मालजिये 20 वॉन वाइट टीव होता है विद्वics स contour बाई टी तो आप इसका सिस्टर से बना लीजयेगा अगर कोमेंट में करिएगा हर बार मैं आपको बताता हूं लेकिन इस बार मैं आपको नहीं बताने गारा हूं सधां जब तक परियास करें नहीं परियास होता है तो में भाटसप ने जुड़े हैं या तो की डिर क्लकाक तो एक बटा यह आप करते हैं तो एकबटा शव करते हैं तो इसका राइट एंसर क्या हो जागा यह चलिए सब तो तोटल का टोटल सकेंड में दिया हुआ ठीक है कि अवर्थ का महान है इसीधा आपको एक ही बात तो याद करना था कि टी बराबर टी मतलब टाइम बराबर व ये आप तो कहा हैं कि समताप मंडल बाहिर मंडल ओवव मंडल एप उड्याट पोच्छं कहीं वार इंग्लीश से पूश हो तो यह पाया जाता है अंप्यों मतलब समताप मंडल में ठीक है इसका राइट एंसर का हो जाएगा समताप मंडल सेट लेनिकित में स्थल ये परीतांत्र नहीं है मतलब यहाइट एंसर क्या हो झाएको बेरियम कि जीनसब्द की परस्तावन इस ने किया था जीनसब्द किस ने दिया था बार्शन ने, बेंडेन ने, मेंडल ने, जोहांसन ने, इससे पहले में क्वेचन दिया था कि कोषिका सब्द किस ने दिया था तो आप मारे ते रॉबर्ट हूप ने, यहां जीन सब्द किस ने दिया था, इसका राय टेंसर हो जाएगा, जोहांसन, नेट चलते हैं, फेडरि प्रेटरिक मीशर ने क्या दिया था थीक है अब इसका नाम हो जागा राइट एंसर नुकलीक आप उल्टा करको पूछ सकता है कि नाम माकरन किसने कि तो आप फेडरिक मीशर मार सकते हैं ठीक राइट एंसर चलिए बढ़ते हैं अब आर्ठ सार्णी के दूतिये बर्ग के सद को क्या काते हैं दूसरा को क्या काते हैं सतरमा को क्या काते है toward टीक है तो अवर्षा निकर पहले पहला को क्या कहेंगे तो उसको और रिये उत्या को बोलते हैं अगर सतर्मा समुझ देता तो आप अकेरिये गये सुनने समुझ ठीक है तो इसका राइट एंसर क्या जाएगा दूतिया सम छारीय मिर्दा धातु था थो ठीक है अबर्थ सार्णी में सुन समुझ का तत्म नहीं है इन में से कौन सा था तो आबर्थ सार्णी का सुन समुझ का नहीं है नियोन हिलियाम कलोरीन और गन तेकि सुन समुझ का मतलब अठार्मा समुझ अकरिये गेस अकरिये गेस इसमें कौन सा नहीं है तो कलोरीन क्या है एक हेलो यह पूर यानिए सी एक तरप कर लेंगे हो चाराय की प्रमानुसंख्या क्या है लोहा एफी आईरन जिसको बूलते हैं लोहे का परमानुसंख्या 26bst्य पचीष 25ेंश्चेंश्र पूछा ग्रहीश में काहिए और मसा अम्हिशिए अदूक में का अर्धृट अर्ध कह रहा कोई नहीं है टैकि इसमें अर्धृचालक नहीं पूछ रहा है तो इसमें पारा क्या है अर्धिचालक नहीं है ठीक है सिलकन अजर्मेनियम क्या है अर्द चालक चलिया यह बारा वोल्ट विवांतर के दो बिंदूओं के बीच दो कुलाम अबेस को ले जाने में कार्ज किया जाता है कितना जूल कार्ज होगा छे जूल देखिए एक बार आप देख लिजिए मैं आप वी ब्राबर क्या होतार डबलू बाइक की यानि क्यों यानि आप तो फिर हम यहां डबलू पूछ रहा है कार्ज पूछ रहा तो भी गुने क्यों तो बारा दुनी चोभी जूल एंसर हो जाएगा इसका चले नेट चलते हैं कि इसी बल्ब से 220 भोल्ड पर दो एंपीर की धारव प्रवाइत होती है तो फिलामेंट का प्रतिरुद क्या होगा पच्पन ओम दस ओम 220 ओम 110 ओम देखिए आप पढ़े होंगे ओम का नियम भी बराबर आई यार पढ़े होंगे जरूर पढ़े होंगे तो आप फर्मनल लगा द दसओम स्रेंट करते हैं विदूद धोर ऑख गणा में सीधान नहीं बैसे कोई नहीं तो यह स्थिभाए शुआ में बढ़ जाती है तो यह हो जाता है फ्यूज गल जाता है चले ने चलते हैं एक एक किलोवाट घंटा किसके बरावर था फैक्ट है रट लिजिए जीरो पॉंट ठी शीक्स गुने दस पर पावर छे जूल 1.610-9J, 3.6106J, पना लिए होंगे, 3.6106-6J, कंड़न द्वारा, जनन होता है, हैडरा में, अभिवा में, इस्ट में, कि समें होता है, दूए, खंडन द्वारा किसमें होता है, आप देख लिजए जाके, एक माईज का स्पेसल ऐक चोटा सा वीडियो बनाया हूंग आप उ लिस्ट जाएए पले लिस्ट मोव नहीं मिलगा डायरेट वीडियो में कहीं नहीं मिल जागा खुज देजिए ठीके तो खंडन दोराई अस्पाइरो गायरा में परजनन होता है चलते हैं कि अमीवा बोलेगा तो दुई खंडन हैटरा बोलेगा तो कुनर उद्भवान और इ गरंथी से ही सरावित होता है ठीक है चलते हैं थायराउक्सिन का सरावन कहां से होता है थायराउड गरंथी से या क्रिस से बिरिक से बिर्संथ थायरोक्सिन का सरवन कहां से होता है थायराइड से होता है ठीक है थायराइड नाम गरंथी से थायरोक्सिन का सरवन होता है चल में नहीं है जो कि दोनों परकार काम नहीं करता है मैंने इसमें कर काःता अच्छा से पियांथ है यह बाकित तोनों क्या है बाकित बाकी सरावी बी है इसक इसका यह जाएगा प्योटन गरंथी जो किसरी अंत्राश्राहवी यह खंतरार नश्मार nos john रहे अंडसे रहे गांकरत यह यह तीन हो किया है और फ Dewसh मां का मत ब्रकार का नश्चलते हैं एलाश को सथन अमलोबर्शा का पैस मान क्या होता है जो लिए देख लिए इनसी आठी में सफ़ा सफ़ा पॉइंट लिखा हुआ कि जो अधी अधी बर्सा का प्याइच मान 5.6 से कम हो जाए तो क्या होगा अमली बर्सा का लागा इसका राइट एंसर सी हो जाएगा फाइप 5.6 से कम रहेगा तो अमली बर्सा ठीक है और बोलेगा कि किस एक देखिए नसी आटी में कलास टेंथ में जो है पीएच मान पर एक और क्वेचन आप बनता है कि मनुस्त का जो मुह का पीएच मान कितना से कम हो जाता है तो दातों का छरण शुरू हो जाता है तो उसका से लेकर साथ पुन आठ तक का ही काम करता है तो कुछ-कुछ का पीएच मान है जो कि अंसी आटी में दिया तो तो कम से कम अब करके रट लिए ठीक है चलिए आज का सेट समावत हुआ आसाए कि आपको पसंद आया होगा यदि आपको अच्छा लाग रहा है तो आप अपने से जो है वो कमयाब हो जागा मेरा उदेस है कि गाओं-गाओं तक जो मैं इंयुक्षा का चला रहा हूँ यह कारण में गाओं-गाओं तक शिच्छ उसाना चाह रहा हूँ यह बिना आपके सपोर्ट से समभब नहीं हो सकता है यदि आपको चाहिए आप तो आप मैं डिस्क्रिप्सम में टेलेग्राम का लिंक या तो मैं भाटसब गुरूप का लिंक दे दूंगा आप वहां से डाउनलोड कर लिजिएगा ठीक है चलिए धन्यवाद